नमस्कार दोस्तों स्वागते आपको मेरे चैनल में फिर से एक बार रहूँ आपकी वही अंजली हमेशायर समझ के यो नजर अंदाज मत करिये नजर हम फेर ले तो हुसन का बाजार गिर जाएगा जी हाँ आपने सही सुना हम आज की डेली राशी फल की बात कर रहे हैं यह जो प्रेडिक्शन है चंदराशी पर आधारित है सबसे बहले शुरबात में जिनका बचे है या फिर मारी जनुवर्सरी है उनको मेरी तरफ से धेल सारी बधाई हो तो चलिए अब शिरू करते है समय आपका है चाहे तो दूसरों की पंचायती में लगा लो या खुद के भविश्य बनाने में फैसला आपका है मुस्कुराहट इसलिए नहीं कि खुशियां जिन्दगी में जादा है मुस्कुराहट इसलिए है कि जिन्दगी से ना हरने का वादा किया है एक दिन शिकायत हमें समय और संसार से नहीं खुद से होगी कि जिन्दगी सामने थी और हम संसार में ही उल्चे रहे जीवन का यही मूल मंत्र है, खुद का दुख और दूसरे का सुख गिनना छोड़ दो एक अच्छी मा हर किसी के पास होती है, लेकिन एक अच्छी आउलाद हर मा के पास नहीं होती आप भी अच्छे बनिये और अपने माता पिता का खयाल रखे यह संसार तो सोई हुए लोगों की भीड है, और सोई हुए लोग जागे हुए आदमी को बरदाश नहीं करते इसलिए आप किसी की मत सुनो और अपने लक्ष को सामने रख कर आगे बढ़ते जाओ आईले के सामने खड़े होकर खुद से ही माफी मांग ली मैंने सबसे जादा अपना ही दिल दुखाया मैंने औरों को खुश करते करते अंकार मत कर किसी को कुछ भी दे कर क्या पता तू दे रहा है या पिछले जनम का कर्ज चुका रहा है समझने वाले तो खामोशी को भी समझ लेते हैं और ना समझने वाले जजबातों का भी मजा कुड़ा देते हैं सबसे पहले मैं आपको बटा दू कि आज आपके लिए भागिशाली अंग यानि लखी कलर देएगा के सिरी और शुब अंग तरहने वाला है छी आज को जो दिन है वो आपके लिए बहुत ही कुछ खास लेकर आ रहा है या आने वाला है आपको अपने वरिष्टों से काफी अच्छे चीज़ें सीखने को मिल सकती है वैसे भी ये लाइफ हमारी सीखने के लिए ही है लोग आपके क्षमताओं पर भरुसा करेंगे आपके योगिता पर विश्वास जताएंगे आपको बहतर परिणाम देखने को मिल सकते हैं बहतर परिणाम लाने के लिए काफी मोटिवेशन भी आपको मिल सकता है अपनी खास जीवन में दिन आपके लिए बहुत एच्छा रहने वाला है आज का किवल आपको अपनी पीट का ध्यान रखने की सलाह ऐसे सितारे दे रही है आज ये समय अपने परिवार और दोस्तों के साथ बिताने का है बच्चों के साथ बिताएगे पल आपको नई उर्जा और सुफुर्ती प्रदान कर सकते है दोस्तों का बुरा साथ मिल सकता है उच्छी शिक्षा समंदी कुछ सूचनाय भी मिल सकती है बच्चों को अमोद प्रमोद और मनुरंजन में काफी हद तक समय आपका स्पेंट हो पाएगा इस समय कोई भी इंपोर्टेंट फैस्टा लेना आपके पक्षमी शुब नहीं हो सकता इसने आज शांती बनाए रखिए शांत रहेगा धन से लेटेर आप अव्याय भी हो सकता है भाई बेहनों के सबंद भी खराम मत होने जीजेगा इसका विशेश रूप से आज आज आपको ध्यान रखना ही होगा आज का दिन आपके लिए बहुत कुछ खास और भी लेकर आने वाला है आपको अपने जो दोस्त हैं मित्र हैं उनसे सीखने को बहुत ही कुछ मिल सकता है जिसे आप काफी हतर चीजें अच्छी कर सकते हैं ऐसे सितारे कह रहे हैं वहीं आज आज आपको धैरे भी बना कर रखना होगा कुछ मानलों में आपको गलत जानकारी मिल सकती है शान्ती से ही हैंडल करना पड़ेगा अब विवाहित लोगों के लिए सितारे सला दे रहे हैं कि अगर आप अपने लिए किसी सार्थी का चैन करने की सूच रहे हैं तो उसे समझधारी से फैसला लें तो बैटर रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं आपका पूरी करा से विवहारिक द्रिश्टी कोन आपके अंदर की जो उर्चा है उसको बल प्रदान कर सकता है आप दिलों और दिमा का समझधिय स्थापित करकी अपने लक्ष को प्राप्ट कर सकते हैं आगे बढ़ सकते हैं रिस्क वाली कारों में सपलता मिल सकती है परिव और अचानक से ही किसी की वज़़े से कोई बंता बनाया जो काम है वो भी विगर सकता है इसलिए मैं इसलिए सलाह देती हूँ कि आज आपको जहें किसी बर भी आंखी बनकर भरोसा नहीं करना चाहिए पहले सोच और विचार कर लीजिए उनको देख लीजिए कि वो कहां से बोलते हैं कहां से बात कर सकते हैं तो इसलिए आपको आज विशेश रुप से इस बात का ध्यान भी रखना है आगे बढ़ती है लब-लाईफ की तरफ तो लब-लाईफ की आज कहती है कि बाहर के व्यक्तियों का हस्तक्षे आपके विवाहिक जीवन में परिशानियों का कार आपका साथी आपके भविश्य को प्रभावित भी करेगा आज के दिन में शाद भी रहना होगा बहतर होगा कि किसी की साथी कर्चैन करने में आपको समझदारी परतनी होगी या जब किसी की राइल या फिर मश्वुरा ले सकते हैं एक उसने का सहयोग आपसे समंदों में मद आपको बुद्धिमान और आकर्शिक भी लगता है वे आपके साथ अपनी बातों को सांचा करना चाहता है इसलिए जादा से जादा उनकी सुनिए उनकी साथ समय बताईए तो जादा बेटर रहेगा तो चलिए आगे बढ़ते हैं बिजनस और करेर की जरफ बिजनस और करे हैं कि इंस्टिचूट सबंदी विविसाय से जुड़े जो लोग हैं आज अपनी बनाई हुई योजनाव को क्रियानवित करें सपलता तो मिलेगी और निकट भविश्य में उसका लाग भी आपको अच्छे से देखने को मिल सकता है साथ साथ ने पब्लिक सबंदी काम भी म भी गती आ सकती है तीजी आ सकती है आपके बॉस आपको अच्छा परदशन करने के लिए प्रूत साहित कर सकते हैं पिजानते हैं कि आप बहतर काम करने में काफी जादा सक्षम है आपके टीम के साथी के साथ कोई गलत फैमिया हो सकती है शात रहें चीज़े बहतर धीरे- होती जली जाएंगे अगर आप दूसरों की सिलाह लेने की अपेक्षा अपने फैसले को मानने रखेंगे तो आप के लिए और भी ज्यादा फायदेमंद रहेगा आज के लिए लेकित यह चीज़ आप इसे कुछ लोगों पर हो सकती है यह समय भाग की अपेक्षा कर्म पर स्वास करने का है अपने बॉधिक बल पर उपलब धियां हासिल कर सकते हैं इसले करम लगातर करते रहिए और आगे बढ़ते रहिए चलीए बात करते हैं आज अस्वास्ती और हेल्थ के बारे में तो इस समय अपना रखतेचाप नीव में चेक प कर वाते कारे की अधिक्त आपका जो मूड है उसे प्रभावित भी हो सकता है यह नेचरल बात है आपको कमर दद भी हो सकती है साधा नहींगा वजन उठाने में साधाने आज के दिन आपको बर्तनी ही होगी किसे को चोट लग सकती है कोई घटना हो सकती है इसलिए वाहन भी ध्यान से चलाना होगा प् आपकी सेथ में नजर आने शुरू हो जाएंगे चलिए बात करते हैं आज के विशेष उपाई के बारे में तो आज का जो शेष उपाई रहेगा कि आज आपको घर में अपने माता पिता की सेवा तो करने ही चाहिए साथ इसाथ में अपने भाई बहनों की नराजकी को दू करने को मिल सकते हैं इसे घर में भी शांती रहेगी आपके अंदर भी शांती का भाव अपने आप आने लगेगा तो दोस्तों अगर आपको यह हमारे वीडियो अच्छी लगी हूँ तो लाइक पर